हेलो दोस्तो माई यूटूब चैनल हेल्थ जीवन में एक नई वीडियो के साथ आप का फिर से स्वागत है तो दोस्तो इस वीडियो के अंदर हम चर्चा करने वाले हैं कि अखरोट खाने के क्या है फायदे और कब खाने चाहिए कैसे खाने चाहिए बहुत बार हम कुछ ऐसी चीज़ों का सियोन करते हैं जिनका हमें कोई फायदा या नुकसान मालूम नहीं होता और बहुत बार हम किसी भी चीज़ को बिना किसी समय के खा लेते हैं खहा जाता है हर चीज को खाने का एक सही समय होता है और ये समय हमारे स्रीर को तंदुरुस्त बनाने में मदद करता है आज इस वीडियो में जानेंगे कि अक्रोट खाने के क्या फाइदी है और कब खाना चाहिए कैसे खाएं तो इसके बारे में विश्तार से चर्चा करती हैं अकरोट एक ऐसा ड्राइफ रूटेजों की नय केवल खाने में फायदिमन्द है बलकि बहुत से पोस्क तत्यों से बरपूर होता है अकरोट दिमाग की निस्वों को तेज करने में मदद करता है ये पाचेतंतर को भी मजबूत करने में फायदिमन्द माना जाता है इसे खाने से रोज मरा की समचा दूर हो जाती है जैसे की कबज पढ़ाई में ध्यान लगना, स्रीर को तंदुरुस्त करना, स्रीर की यमिनिटी बढ़ना, पेट के अमल को संतुरुत रखना अधी तो सबसे पहले हम जानती है, अक्रोट में किस प्रकार की पोस्क तत्वा पाई जाती है इसके बारे में जानना बहुत जरूरी है, ताकि हम किस बिमारी में खाए या किस बिमारी में नहीं खाए अक्रोट नही केवल स्रीर और दिमाग को तंदुरुस्त बनाता है बलकि इसे खाने से मेमोरी भी बढ़ती है ये एक ऐसा तत्व है जो कि सेथ के लिए फाइदेमन माना जाता है इसमें बहुत से पुस्क तत्व पाई जाती है जैसे कि प्रोटीन, किलसियम, मेगनेसियम, आयरन, फासफोर्स, कोपर, सेलेनियम, ओमेगा 3, 50 एसीड आदी है ये सभी तत्व दिमाग को तेज करने में मददगार साबित होती है इसलिए इनका सेवन हर दिन करना चाहिए सुबह साम कई लोगों के मन में ये भी स्वाल आती है कि क्या खाली पेट अक्रोट खाने से फाइदे होती है या नहीं होती है तो उनको बता दे हम खाली पेट अक्रोट खाने के फाइदे होती है माना जाता है कि अक्रोट को सुबह खाली पेट खाना चाहिए इसे रात बर पाने में विगो कर रखना चाहिए और सुबह खाली पेट इसका सेवन करना चाहिए अक्रोट ड्राइफ रूप्स का राजा कहलाता है इसे खाने से नेक केवल सेथ और दिमाग देज करने में फाइदा होता है बलकि ये और आल हेल्थ को भी बढ़ाता है जो लोग हर रोज योग करते है या फिर किसी भी तरह की डाइटिंग बनाए रखते हैं या उन लोगों के लिए और भी फाइदे मद है अक्रोट में पुर्चूर मातरा में पुस्ट तत्वे मौजुद है या कुछ ऐसे तत्वे जो में बहुत सी बिमारियों से बचाय रखते है खाली पेट, अक्रोट खाना मेला और पुर्श दोनों के लिए फायदे मन्द है अक्रोट सभी उमर के लोगों के लिए एक समान फायदे पहुंचाता है अब जानते हैं हम अक्रोट खाने के क्या है फायदे कबज ठीक करने में साइक एक मुठी अक्रोट भिगो के रखते और सुबह इसका सेवन खाली पेट करे इसे से नया केवल आपकी कबस ठीक होगी बलकि आपको जुरूरी और फाइदेमंद तत्व है जैसे की फाइबर भी प्रापत होगा फाइबर हमारे पोचन को पचाने में मददगार साबित होता है इसे से मल नर्म बनता है और तता मल प्यागने में असनी होती है खाली पेट अक्रोट खाने से स्रीर रोखमुक्त रहता है द्रैसर खाली पेट अक्रोट खाने से हमारा स्रीर अक्रोट में मुझूत मिनरलस और जरूरी पोस्कतितों को अच्छे से ग्रेंड कर पाता है इसे से हमारे स्रीर की बिमारियों से लड़ने की समता अथार्थ युमिनिटी बढ़ती है और यादास्त भी तेज रहती है सवस्त हड़दे का अर्थ है खराब कोलेस्ट्रोल का निमिन सतर अच्छे कोलेस्ट्रोल का अच्छा सतर और स्वस्त वस्धा है गूड कोलेस्टरॉल दिल को जोडने वाली नसों यानि आर्टरीज को मतबूत रखता है और स्धील को दिल से जुड़ी बिमारियों से दूर रखता है अक्रोट का 7 श्ट्रोक और हारट अटेक जैसी बिमारियों से आपको बचाये रखता है मौसम बदलते ही कुछ लोगों की हड़ियों में दर्द होने लगता है या फिर दान्त कमज़ूर हो जाती है ऐसे में अक्रोट, फेटी, एसिडिस और मेगनेसियम का अच्छा सूर्स होने के चलते हमारी हड़ियों और दान्तों का ध्यान रखता है जैसा कि उपर के वीडियो में बताया गया है कि अक्रोट को ड्राइफ फूट्स का राजा का जाता है अक्रोट दिमाग को तेज करने वाला एक अच्छा फूट भी है अख्रोट का उपरी इसा नहीं इनसानी की दिमाग की तरह होता है बलकि ये इनसान के लिए दिमाग को तेज करने में भी मददगार होता है विज्ञान में माना गया है कि अख्रोट में पाई जाने वाले फेट और उक्षडेंटस स्ट्रेस के लेवल को कम करती है और साथ ही हमारे दिमाग की निसों को संतलित करती है इन सभी बिमारियों में एक्रोट का सेवन करने से पहले एक बार डोक्टर की सिलाद जरूर ले